जै गुरुजी शुकराना गुरुजी सारी संगत को जै गुरुजी आज मैं आप सबको बताऊंगी गुरुजी का स्वागत कैसे करें ये कोशन एक संगत जी ने पूछा तो मैंने सोचा कि मैं आप सबको बता दू क्योंकि अक्टूबर के मन्द की गुरू जी के स्वरूप की सेवा पोस्ट कर चुकी हूँ जिन संगत के नाम एनाउंस किये थे जैसे ही उनको मिल जाए प्लीज मुझे जरूर बता दे कि आपको मिल गए हैं संगत जी जैसे ही आपको गुरू जी का स्वरूप मिले तो आप सबसे पहले उसको फ्रेम करा दे और फिर जब भी आप घर लाएं तो छोटा सा सत्संग कर ले जिसमें सिर्फ आपके फैमिली मेंबर्स ही हो अगर आप चाहिए तो और संगत को भी बुला सकते हैं वो सब आपकी पॉक्टिट पर डिपेंड करता है कि आप कितना स्पेंड करना चाते हैं या फिर कैसे करना चाते हैं अभी तो मैं बस इतना बतााऊंगी कि आप अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ कैसे घर में स्वागत करें गुरु जी को घर में स्थापित करने के टाइम अपने family members के साथ गुरु जी का स्वागत फूलों से करेंगे मतलब जैसे ही आप अपने entrance gate से अंदर घुसेंगे घर की तरफ तो आप गुरु जी का फूलों से स्वागत करते हुए गुरु जी को स्थापित करेंगे फिर गुरु जी के सामने जोज जला कर जल प्रशाद धक कर रखेंगे फिर मंत्र जाप चला कर गुरु जी के सामने बैट जाए उसके बाद शबद गुर्बानी चला कर गुरु जी के लिए या चाए बिस्किट या चाई पकोड़ा या चाई समोसा कुछ भी लेकर आए लेकिन जो भी लेकर आए उसको ढख कर लाए और गुरुजी के स्वरूप के आगे रख दे और फिर 10-15 मिनट के बाद चाई प्रशाद और जो भी आपने साथ में रखा है वो सबको खाने के लिए दे दे क्योंकि वो प्रशाद है और उसको थोड़ा सा भी वेस्ट नहीं करना है सारे फैमली मेंबर्स ने उसको पूरा फिनिश करना है और फिर आप हैंड वाश कीजिए शवत गुर्बानी चली ही रहने दीजिए और जाकर कड़ा फ्रशाद बना लीजिए अब कड़ा फ्रशाद कैसे बनाते हैं वो मैं इंट स्क्रीन में लगा रही हूँ बनाने से पहले जरूर सुन ले और कमेंट्स में भी पिन कर रही हूँ और कड़ा फ्रशाद बनाने के बाद स्थील की कटोरी में डाल कर स्थील की कटोरी से ढग दे और गुरुजी के आगे रखे जब आपकी शबत गुर्बानी खतम हो जाए तो शिवजी की आरती ज़रूर चलाए और शिवजी की आरती के बाद आप सबको कड़ा प्रशाद दे दे ऐसे हम गुरुजी का स्वागत कर सकते हैं और हमारा एक फैमली सत्संग भी हो जाएगा गुरुजी ऐसे सत्संग घरों में बहुत करवाते हैं गुरुजी का सत्संग आप अकेले भी कर सकते हैं फैमली के साथ भी कर सकते हैं और चाहे तो दो चार लोगों को बुला कर, या फिर अगर थोड़ा सा बड़ा सत्संग करना है, तो उसमें गदी लगानी होती है, तो आप जैसा सत्संग करना चाहते हैं, आप वैसा सत्संग कर लें। और हाँ, साथ में जो आपको पॉकेट स्वरूप मिलेगा, वो आप हमेशा अपने पास रखे, आप जहां भी जाए, गुरु जी का पॉकेट स्वरूप अपने साथ जरूर लेकर जाए, और गुरु जी को बोल कर जाए, कि गुरु जी चलो मैं यहां जा रहा हूँ, या चलो मैं यहां जा रही हूँ, आप भी मेरे साथ चलो, गुरु जी सबको खुश रखे, अपने कृपा सब पर बनाए रखे, अगर आपको गुरु जी से रिलेटेट कुछ भी पूछना है, तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका अंसर कमेंट्स में रिपलाई करकी, या फिर वीडियो बनाकर जरूर दोंगी, जै गुरु जी, शुक्राना गुरु जी